नमस्ते दोस्तों स्वागते आप सभी का हमारी इस यूटुब चैनल में आज हम पढ़ेंगे छटी कक्षा विशय हिंदी सुलब भारती पहली इकाई पहला पार्ट सेर देखो समझो और बताओ एक स्थान से दूसरे स्थान जाने के लिए हम क्या-क्या इस्तमाल करते हैं उत्तर एक स्थान से दूसरे स्थान जाने के लिए हम बस, हवाई जहाज, रेलवे, आदी का इस्तमाल करते हैं यहां हमें एक चित्र दिया गया है इस चित्र को देखे और उसका वर्नन करे यह किस स यह स्थानक का चित्र है, यह बस्तानक का चित्र है, यह कौन से घोषवाक्य दिये गए है, बस्तानक पर जो घोषवाक्य है, वह है राष्ठ्रिय संपत्ती, हमारी संपत्ती, क्या यहाँ पीने के पानी की व्योस्ता है? हाँ, यहाँ पीने के पानी की व्योस्ता है बस चलाने वाले व्यक्ति को क्या कहते है? उत्तर बस चलाने वाले व्यक्ति को ड्राइवर कहते है बस में जो आपका टिकट निकालता है उस व्यक्ति को क्या कहते है? बस में जो हमारा टिकट निकालता है उस विक्ति को हम कंड़क्टर कहते है आपको इस चित्र में क्या क्या दिखाई दे रहा है हमें इस चित्र में बस तानक दिखाई दे रहा है उस बस तानक पर कई फलाट है उन फलाटों पर गाड़िया खड़ी है उन बसों में बैठने के लिए लोग बाहर खड़े है, कुछ यात्री आ रहे है, तो कुछ यात्री जा रहे है, वहां कुछ चीजे बेचने वाले व्यक्ति भी है, जिन में पेपर, नमकिन की चीजे, खाने की कुछ चीजे, यह चीजे शामिल है यात्रीयों की सुविधा के लिए वहां एक स्वच्छत अगुरुव भी है, पीने के लिए पानी है, सबकी यात्रा मंगल में हो, इसलिए वहां लिखा है आपकी यात्रा सुकद हो बस पे लिखा हुआ है, राष्ट्रिय संपत्ती, हमारी संपत्ती, यात्रियों में भूडे, जवान, महिलाई, एवं बच्चों का भी समाविश है क्या आपने कभी बस का सफर किया है, हाँ, हमने बस का सफर किया है आप बस में बैटके कहा गए थे, हम बस में बैटके मामा की गाओ गए थे आपको बस का सफर कैसा लगा, हमें बस का सफर बहुत अच्छा लगा बस्तानक में यात्रियों के बैटने के लिए व्योस्ता है या नहीं हाँ बस्तानक में यात्रियों के बैटने के लिए व्योस्ता की गई है बस्तानक पर कौन सा सुबेच्छा संदेश है बस्तानक पर आपकी यात्रा सुखद हो यह सुबेच्छा संदेश है क्या हमें बस्तानक पर स्वच्छता रखनी चाहिए हाँ हमें बस्तानक पर स्वच्छता रखनी चाहिए दूसरा एक चित्र हमें यहा दिया गया है यह कौन सा चित्र है यह बंदरगाह का चित्र है बंदरगाह किसे कहते है उत्तर समुद्रतट का ऐसा स्थान जहाँ पर एक साथ कई जहाज खड़े हो सकते है उस जगह को बंदरगाह कहते है आपको इस चित्र में क्या-क्या दीख रहा है इस चित्र में हमें आकाश दिखाई दे रहा है आकाश में बादल दिखाई दे रहे है वहाँ कई सारे पंची ऊड़ रहे है समंदर का पानी दिखाई दे रहा है इन समंदर में कई जहाज नाव वह भी दिखाई दे रहे है कुछ लोग हमें यहाँ दिखाई दे रहे है साप सपाई एवं सवच्चता हे तु या संदेज भी लिखे हमें नजर आते हैं वह स्वच्च बारत, स्वस्थबारत, पानी में कचरा न डाले दूर एक जगा लाइट हाउस भी हमें नजर आ रहा है वह अभी हम देख सकते है क्या आपने कभी जहाज या बोट से यातरा की है? हाँ, हमने एक दो बार जहाज से और बोट से यातरा की है वहाँ एक लाइट हाउस है, जिसे हम प्रकाश तंब कहते है इस प्रकाश तंब का क्या काम होता है? उत्तर, समुद्र में आए जहाजो को रास्ता दिखाना और जहाजो को चट्टानों से टकराने से रोकना यह प्रकाश तंब का काम होता है समुद्र में बड़ी जहाजे कितनी है? समुद्र में तीन बड़ी जहाजे है उन जहाजों में क्या-क्या है? उनमें से कुछ जाज मालवाक है और कुछ जाज में यात्री है स्वच्चता संबंदी कौन सी सुचना या गोश्वक्य दिये गए है और वो है स्वच्च वारत, स्वस्त वारत, पानी में कचरा न डाले क्या हम बंदरगाह पर स्वच्चता रखेंगे हाँ हम मंदरगाह पर स्वच्चता जरूर रखेंगे तीसरा चित्र है यह किस स्थान का चित्र है यह हवायाड़े का चित्र है क्या आपने कभी हवायजाज से यात्रा की है हाँ हमने अपनी मम्मी पपा के साथ हवायजाज से यात्रा की है जहां हवाई जाज खड़े रहते हैं उसे क्या कहते है उत्तर जहां हवाई जाज खड़े रहते हैं उसे हवाई आड़ा कहते है क्या हम हवाई आड़े पर सुच्चता रखेंगे हाँ हम हवाई आड़े पर जरू सुच्चता रखेंगे हवाई अड्डे पर कौन सी सुचनाई लिखी है हवाई अड्डे पर कुछ सुचना है वे है धुम्बरपान मना है लावारिस वस्तूओं को हाथ न लगाए चित्र में हमें कितने हवाई जहाज दिखाई देते है चित्र में हमें तीन हवाई जहाज दिखाई दिते है यह राष्ट्रिय हवाई अड़ा है यह आंतर राष्ट्रिय हवाई अड़ा उत्तर यह आंतर राष्ट्रिय हवाई अड़ा है प्रवेश द्वार पर कोंसा बोर्ड लगा हुआ है प्रविशदौर पर वोड़ है आंतर राश्ट्रिय हवाई अढ़्डा उस बोड़ पर कमान पर कितने जंड़े हैं उस बोड़ पर या कमान पर पाच जंड़े हैं हावय जहाज से उत्रे हुए लोगों को लाने या ले जाने के लिए वापर गाड़ी अभी खड़ी है, एक और चित्र हमें दिया गया है, यह चित्र की स्थान का है, उत्तर यह रेल स्थानक का चित्र है, हाव, हमने कई बार रेल से यातरा की है, क्या रेल वे स्थानक पर बैटने की व्योस्ता होती है, हाँ रेल्वे स्तानक पर बैठने के लिए व्योस्ता होती है रेल गाडिया किन किन चीजों को ले जाती है रेल गाडिया यात्रियों को ले जाती है और कुछ रेल गाडिया माल वहक भी होती है उन रेल गाड़ियों में माल एक जगह से दुसरी जगह ले जाया जाता है क्या हम रेल स्तानक पर स्वच्चता रखेंगे हाँ हम रेल स्तानक पर स्वच्चता रखेंगे टिकट लेने के लिए हमें कहा जाना पड़ता है टिकट लेने के लिए हमें टिकट घर जाना पड़ता है पट्री पर क्या खड़ा है? पट्री पर रेल खड़ी है रेल स्तानक पर कौन सी सुचना है लिखी है? रेल स्तानक पर सुचना है आपने सामान का ध्यान रखे सफाई कर्मचारी क्या कर रहा है? सफाई कर्मचारी सफाई कर रहा है ट्रेन में आपका टिकट कौन चेक करता है ट्रेन में हमारा टिकट टिकिट चेकर जिसे हम टिसी कहते हैं वह चेक करता है रेल स्तानक पर आरक्षन की खिड़की क्यों होती है ट्रेन में आरक्षन की खिड़की इसलिए होती है जग सीट सुरक्षित कर सके इसी के साथ सहय से सम्मंदित जो कुछ सवाल जवाब थे या वर्नन था वह यहाँ पर पूरा हुआ एसे हिंदी विशय और भी विशयों की वीडियो देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें हमारे सबी वीडियो आप तक जल्द से पूंशने के लिए ये बेल आइकोन बटम को क्लिक करें यदि आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें अपनी मित्र से वीडियो में ज्यादा से ज्यादा शेर करें कोई प्रतिक्रिया हो सुजा हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करें यह वीडियो अन्त तक बिन्यवाद, थेंक्यू, थेंक्स अलोट.